Hello students, unique study idea YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Sri Dv Suman Uttarakhand University में B.Sc. III year में होने वाले Physical Chemistry के पेपर की, और हम लोग देखने वाले हैं previous year questions जो कि पिछले सालों के एग्जामिनेशन में आ चुके हैं और इस बार भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसी ही एग्जाम रिलेटेड वीडियोस को आप तक लाते रहते हैं। एग्जामिनेशन पैटर्न में आपको यहाँ पर 12 objective type questions, short answer type में आपको यहाँ पर आउट ऑफ 10 6 अटेम्प्ट करने हैं, 3 मार्क्स ईच के हिसाब से, और आपको यहाँ पर 4 क्वेश्चंस में इंटरनल चॉइस, जिसका मतलब है मिल जा रही है। लॉन्ग आंसर टाइप में आपको आउट ऑफ 7 4 ही अटेम्प्ट करने हैं, 5 मार्क्स ईच रहने वाला है, इसका मतलब 3 क्वेश्चंस में आपको यहाँ पर इंटरनल चॉइस मिलने वाली है और 50 मार्क्स का आपका Question Paper रहने वाला है। बात कर लेते हैं 2020 के Question Paper की, तो इसमें लॉन्ग आंसर टाइप में पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है बोहर्स एटॉमिक मॉडल के मेन पोस्टुलेट्स और उसके defects. तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है व्हाट इज रमन स्पेक्ट्रम, और रमन स्पेक्ट्रम में आपको एक्सप्लेन करना है रेलाई लाइंस, स्टोक लाइंस और एंटी स्टोक लाइंस को। तीसरे क्वेश्चन में आपको राउल्ट्स लॉ की डेफिनेशन और derivation पूछी गई है और इसी लॉ की हेल्प से आपने डिटरमाइन करना है molecular weight of a non volatile solute. Examination point of view से ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। चौथे क्वेश्चन में आपसे Schrödinger wave equation को लिखने के लिए और वेरियस टर्म्स जो इस इक्वेशन में यूज हुई हैं उनका मीनिंग भी यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है, और आपने इसी इक्वेशन को लैप्लेसियन टर्म, अ, ऑपरेटर की टर्म्स में भी लिखना है। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर हो जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट। पांचवें क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन करना है फोटोसेंसिटाइजेशन क्या होता है और एग्जाम्पल देना है आपने 5 बारी जब किसी केमिकल प्रोसेस में फोटोसेंसिटाइजर इन्वॉल्व रहता है। बात करें छठवें क्वेश्चन की, इनफैक्ट 5 ही क्वेश्चन इस सेक्शन से आपको दिए गए थे। शॉर्ट आंसर टाइप के पहले क्वेश्चन में आपको Heisenberg's uncertainty principle पूछा गया है स्टेट और एक्सप्लेन करने के लिए।
दूसरे क्वेश्चन में आपके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम पर नोट लिखने के लिए पूछा गया है, जो कि आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी टॉपिक में मिलने वाला है। तीसरे क्वेश्चन में आपके पास येबलॉन्स्की डायग्राम को ड्रॉ करने के लिए पूछा गया है। और चौथे क्वेश्चन में पैरामैग्नेटिज्म, डायामैग्नेटिज्म और फेरोमैग्नेटिज्म को यहाँ पर एक्सप्लेन करने के लिए पूछा गया है। छठवें क्वेश्चन में यहाँ पर आपको लैम्बर्ट बियर्स लॉ के बारे में पूछा गया है, जिसको बियर्स लॉ के नाम से भी जानते हैं, और इसकी लिमिटेशंस को पूछा गया है। बात करें सातवें क्वेश्चन की, तो यहाँ पर Quantum Mechanics के पोस्टुलेट्स को लिखने के लिए पूछा गया है। और आठवें क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है वेंट हॉफ फैक्टर को स्टेट करने के लिए और एक्सप्लेन करने के लिए। आठवां क्वेश्चन और यहाँ पर पांचवा question exam point of view से मोस्ट इंपॉर्टेंट माने जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। और बात कर लेते हैं अब 2019 के Question Paper की। तो इसमें लॉन्ग आंसर टाइप में जो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाला है, पहले क्वेश्चन में आपके पास पूछा गया है what are the postulates of quantum mechanics, और Quantum Mechanics के जो पोस्टुलेट्स हैं इसके बेस पे आपको Schrödinger wave equation को डिराइव यहाँ पर करना है। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, तो ये भी काफ़ी Important क्वेश्चन माना जाएगा। दूसरे क्वेश्चन में आपसे photoelectric effect और उसकी एप्लीकेशंस पूछी गई हैं। बात करेंगे तीसरे क्वेश्चन की, तो इसमें आपसे इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है और उसकी एप्लीकेशंस क्या होती हैं ये पूछा गया है। तो यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहने वाला है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। शॉर्ट आंसर टाइप के पहले क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन में इनफैक्ट आपको यहाँ पर पूछा गया है de Broglie equation को यहाँ पर एक्सप्लेन करने के लिए, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। बात करें दूसरे क्वेश्चन की, तो यहाँ पर आ, किसी भी आइडियल सॉल्यूशन में ऑस्मोटिक प्रेशर और वेपर प्रेशर लोअरिंग के जो यहाँ पर रिलेशन है उसको डिराइव करने के लिए पूछा गया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। वैसे यहाँ पर सभी topics इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आपके पास रिवीजन का कम टाइम है तो आप इन topics को पढ़कर भी मैक्सिमम मार्क्स गेन कर सकते हैं। तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर आपको किन्हीं दो को यहाँ पर सॉल्व करना रहता है। पहले क्वेश्चन में यहाँ पर फ्रैंक कॉन्डन प्रिंसिपल पूछा गया है, जो कि रिलेटेड है स्पेक्ट्रोस्कोपी से, और बी पार्ट में आपसे पूछा गया है एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। बात करेंगे सी पार्ट की, तो इसमें इंटरनल, इंटरनल कन्वर्जन आईसी और इंटर सिस्टम क्रॉसिंग आपसे पूछी गई है।
चौथे क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें तो इसमें आपसे पूछा गया है स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल्स को इल्यूसिडेट करने में यानी कि एक्सप्लेन करने में डाइपोल मोमेंट मेजरमेंट्स की जो एप्लीकेशंस हैं उनको आपने मेंशन करना है। तो ये काफ़ी important question question in fact माना जाएगा। पांचवें क्वेश्चन में यहाँ पर आपको Raoult's law of dilute solute solution in fact पूछा गया है, जो कि एज इट इज़ क्वेश्चन है। इनफैक्ट यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो चुका है, रिजल्ट्स लॉ यहाँ पर इसको बना चुके हैं एग्जामिनर्स। तो ये राउल्ट्स लॉ है जो कि काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, तो आप इसको as a most important question mark कर लें।
इनका तो पास है। इसी टाइप से आप यहाँ पर दूसरे स्टूडेंट जो कि जेडबीसी का स्टूडेंट है, इसके आप देख सकते हैं बॉटनी फ़र्स्ट पेपर में तेईस, पच्चीस, ग्यारह नंबर और टोटल इनके टोटल जो है इनके निन्यानवे नंबर हो रहे हैं प्रैक्टिकल सहित।
अगर आपको रिजल्ट रिलेटेड या फिर पासिंग criteria से रिलेटेड कोई भी आपके मन में क्वेरी है तो आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं, जिसमें हमने अलग-अलग रिजल्ट्स को लेकर, लेकर और अलग-अलग सिचुएशंस को लेकर यहाँ पर सिनेरियोज बनाकर आपके लिए वह वीडियो को हमने प्रिपेयर करा था, तो आप एक बार ज़रूर देख लें। बात करें यहाँ पर छठवें क्वेश्चन की, तो ये एक न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है जो कि वेपर प्रेशर के ऊपर आपसे पूछा गया है। तो वेपर प्रेशर के क्वेश्चंस को आप मिस आउट ना करें। 2019 के एक और सेट के Question paper में लॉन्ग आंसर टाइप में पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है define operators in quantum mechanics, और आपने वेरियस ऑपरेटर्स के बारे में लिखना है और उनकी यूजफुलनेस को आपने यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। यहाँ पर आपको कुछ स्पेलिंग मिस्टेक देखी जा सकती है इस क्वेश्चन में, तो आपको इसका कोई इशू नहीं बनाना है, ह्यूमन एरर हो सकती है। दूसरे क्वेश्चन में आपने डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस को यहाँ पर एक्सप्लेन करना है, और तीसरे क्वेश्चन में ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है और ऑप्टिकल एक्टिविटी को किस तरीके से यूज़ किया जाता है किसी मॉलिक्यूल का केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर निर्धारित करने में। तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को ऐसे टैकल कर सकते हैं। चौथे क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें, रीज़न पूछा गया है हाई और लो क्वांटम यील्ड्स का, जो कि आपको फोटोकेमिकल रिएक्शन में देखने को मिलती हैं। पहले क्वेश्चन में आपको Schrödinger wave equation, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरे क्वेश्चन में आपको पूछा गया है important characteristics of electromagnetic radiation, और तीसरे क्वेश्चन में आपने शॉर्ट नोट लिखने को पूछा गया है आपसे फोटोकेमिस्ट्री के लॉज के ऊपर।
बात करेंगे यहाँ पर चौथे क्वेश्चन की, तो इसमें आपने डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस की यहाँ पर आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी गई हैं। पांचवें क्वेश्चन में आपसे ऑस्मोटिक प्रेशर के लॉ के बारे में पूछा गया है। छठवें क्वेश्चन में एक्टिविटी और एक्टिविटी कॉफिशिएंट के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। बात करेंगे यहाँ पर सातवें क्वेश्चन की, जो कि एक न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, जिसमें आपने किसी सब्सटेंस का यानी कि बेंजीन का यहाँ पर मॉलिक्यूलर वेट डिटरमाइन करना है। और आठवें क्वेश्चन में यहाँ पर आपको Compton effect के ऊपर नोट लिखने के लिए पूछा गया है, जो कि रिलेटेड है स्कैटरिंग ऑफ लाइट से। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक का बटन दबा दें ज़ोर से और चैनल को कर दें सब्सक्राइब और अपने सारे फ्रेंड्स को यहाँ पर चैनल को शेयर कर लें। यहाँ पर आप एमसीक्यूज़ को एज it is इनका स्क्रीनशॉट लेकर फ़ोन में रक्षित कर सकते हैं। 2018 के Question Paper की बात करें तो इसमें लॉन्ग आंसर टाइप में पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है Schrödinger wave equation, जो कि रिपीट हो चुका है। दूसरा क्वेश्चन भी यहाँ पर एज इट इज़ रिपीट हो चुका है और तीसरा क्वेश्चन भी रिपीट यहाँ पर हो चुका है, जिसका मतलब है हमने इसको वीडियो में पहले ही मेंशन कर लिया है। चौथे क्वेश्चन में यहाँ पर आपको थर्मोडायनेमिक्स के बेस पर एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट और मॉलिक्यूलर वेट पे यहाँ पर आपको रिलेशन डिराइव करना है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। बात करें शॉर्ट आंसर टाइप के पहले क्वेश्चन की, तो इसमें आपसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है postulates of quantum mechanics यहाँ पर, जो कि रिपीट हो चुका है। दूसरे क्वेश्चन में यहाँ पर आपके पास पूछा गया है वेंट हॉफ फैक्टर को स्टेट और एक्सप्लेन करने के लिए, जो कि हम वीडियो में ऑलरेडी मेंशन कर चुके हैं मल्टीपल टाइम्स। तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर आपको रीज़न पूछा गया है पैरा डाइक्लोरोबेंजीन यहाँ पर जीरो डाइपोल मोमेंट पोजेस करती है, जबकि यहाँ पर para hydroxy benzene definite value को पोजेस करती है। तो यहाँ पर आपका, आपको इसका रीज़न पूछा गया है। बात करें चौथे, इनफैक्ट तीसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करें चौथे क्वेश्चन की, तो यहाँ पर चौथे क्वेश्चन में फोटो chemistry के लॉज पर आपको नोट लिखने को पूछा गया है, जो कि हम वीडियो में ऑलरेडी मेंशन कर चुके हैं। पांचवें क्वेश्चन में यहाँ पे आपसे पूछा गया है किसी डायटोमिक मॉलिक्यूल में एक्सप्रेशन लिखने के लिए उसकी वाइब्रेशन एनर्जी के लिए जब हम उसे सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की तरह ट्रीट करेंगे, और यहाँ पर आपने ऑल्सो रिप्रेजेंट करना है वाइब्रेशन एनर्जी लेवल डायग्रामेटिकली। तो ये क्वेश्चन भी आपके पास इंपॉर्टेंट रहने वाला है। छठवें क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें तो इसमें आपको डिफाइन करना है रिवर्स ऑस्मोसिस और उसके अनुप्रयोग, यानी कि उसकी एप्लीकेशंस। बात करें सातवें क्वेश्चन की यहाँ पर, तो ये एक न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है जो कि है क्वांटम यील्ड टॉपिक के ऊपर। बात करेंगे यहाँ पर, इनफैक्ट सातवां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको एक बारी ज़रूर ट्राई कर लें टैकल करने के लिए। बात करें यहाँ पर आठवें क्वेश्चन की, तो यहाँ पर आठवें क्वेश्चन में आपसे नोट लिखने के लिए पूछा गया है फ्लोरेसेंस टॉपिक के ऊपर। अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पर चाहे तो एमसीक्यूज का स्क्रीनशॉट लेकर अपने फ़ोन में रक्षित कर सकते हैं। 2017 Question paper की यहाँ पर बात करें तो इसमें लॉन्ग आंसर टाइप के पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है Schrödinger wave equation के बारे में, और जो कि यहाँ पर क्वेश्चन रिपीट हो चुका है मल्टीपल टाइम्स। दूसरे क्वेश्चन में आपने रोटेशनल, वाइब्रेशनल रोटेशनल और इलेक्ट्रॉनिक बैंड स्पेक्ट्रा क्या होता है इसको समझाने के लिए पूछा गया है, और ऑल्सो आपने यहाँ पर इनकी ओरिजिन को डिस्कस करना है। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर आपके पास नोट लिखने के लिए पूछा गया है वेरियस एप्लीकेशंस पर फ्लोरिसेंस और फॉस्फोरिसेंस की। चौथे क्वेश्चन में आपने एक मेथड डिस्क्राइब करना है किसी सॉल्यूट के मॉलिक्यूलर वेट को डिटरमाइन करने के लिए freezing, depression of freezing point की टर्म्स में, और यहाँ पर आपने ऑल्सो प्रूव करना है डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। बात करते हैं शॉर्ट आंसर टाइप के पहले क्वेश्चन की यहाँ पर, तो आपको पहले क्वेश्चन में पूछा गया है de-Broglie's hypothesis क्या होती है और इसको आपने वेरीफाई करना है। तो ये क्वेश्चन मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर रिपीट हो चुका है। तीसरे क्वेश्चन में आपने डायामैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस पर मैग्नेटिक फील्ड के एक्शन को एक्सप्लेन करना है। बात करें चौथे क्वेश्चन की, तो इसमें आपने एक्सप्लेन करना है क्वांटम एफिशिएंसी को। पांचवें क्वेश्चन की यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें आपने समझाना है माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है और ये आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से किस तरीके से डिफर करती है। छठवें क्वेश्चन में यहाँ पर आपको पूछा गया है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें आपको कैलकुलेट करनी है energy in joule and electron volt.
बात करें यहाँ पर सातवें क्वेश्चन की, तो इसमें आपने नोट लिखना है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ पर, जो कि रिपीट हो चुका है क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन भी यहाँ पर रिपीट हो चुका है, जो कि है रिवर्स ऑस्मोसिस और उसके अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशंस पर। आप एमसीक्यूज़ का स्क्रीनशॉट लेकर अपने मोबाइल फ़ोन में रक्षित कर सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को एंड करने से पहले हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट्स हैं वीडियो के रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब और लाइक का बटन दबा दें ज़ोर से। तो तब तक के लिए यहाँ पर हमारी तरफ से टाटा बाय बाय सी या।